खबर है कि बिहार में गुरुवार यानी कि 14 मार्च को मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। आपको बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज शाम BJP नेताओं के साथ बैठक की, जिस बैठक में दोनों डिप्टी सीएम भी मौजूद थे। बैठक में मंत्रिमंडल के विस्तार पर चर्चा हुई। दोनों डिप्टी सीएम यानी कि सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा BJP से संभावित नामों की सूची लेकर आए थे और यह बैठक करीब आधे घंटे तक चली। सूत्रों के अनुसार मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले संभावित नामों की सूची राजभवन भेज दी गई है। वहीं मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर बैठक में BJP के डिप्टी सीएम के साथ साथ JDU की तरफ से ललन सिंह, संजय झा, विजेंद्र यादव और विजय चौधरी भी मौजूद रहे। आपको बता दें कि बिहार में मुख्यमंत्री के अलावा कुल 35 मंत्री का मंत्रिमंडल होता है। अभी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अलावा कुल आठ मंत्री हैं। इस बार JDU के मुकाबले में BJP कोटे से मंत्रियों की संख्या ज़्यादा रह सकती है, क्योंकि JDU के मुकाबले BJP विधायकों की संख्या ज़्यादा है। JDU के 45, BJP के 78 विधायक हैं, इसलिए मंत्रिमंडल विस्तार में इधर लोकसभा चुनाव करीब है। ऐसे में माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार में जातीय समीकरण को भी साधने की पूरी कोशिश की जाएगी। सीएम नीतीश कुमार की तरफ से ज़्यादातर पुराने चेहरों को रिपीट किया जा सकता है, जबकि BJP करीब 40 प्रतिशत नए चेहरों को मौका दे सकती है। बाकी पुराने चेहरे ही रिपीट हो सकते हैं। गौरतलब हो कि बिहार में 28 जनवरी को ही एनडीए सरकार बन गई थी। 12 फरवरी को नीतीश सरकार ने बहुमत भी हासिल कर लिया था, लेकिन आज 4 मार्च है, अब तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया है। करीब सरकार बने एक महीने गुजर गए हैं। ऐसे में अब खबर आ रही है कि कल मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। अब देखना होगा कि कल क्या कुछ खबर निकल करके सामने आती है। मंत्रिमंडल का विस्तार होता है तो कौन-कौन से नए चेहरे मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए inkhabar bihar के साथ।